Hello friends, welcome to channel Arika. आज इस वीडियो में आपको कुछ प्लांट पॉट्स दिखाने जा रही हूँ जो मैंने अपने हाथों से बनाए हैं। हम प्लांट्स के लिए पॉट्स खरीदते हैं, लेकिन हमेशा प्लांट पॉट्स के लिए आपको पैसा खर्च करने की ज़रूरत नहीं है। कभी-कभी घर पे ही कबाड़ से कुछ सामान मिल जाते हैं जिससे कि हम प्लांट को लगाते हैं, लेकिन थोड़ा सा टाइम और कुछ वेस्ट हुआ कलर नेल पेंट्स और कलर पेंट्स के मदद से कबाड़ से एक सुंदर प्लांट पॉट तैयार हो सकता है और उसको हम इंडोर भी रखेंगे तो वो और भी सुंदर लगते हैं। खुद के हाथों से बनाए गए चीज़ अगर कुछ काम आ सके तो बहुत खुश लगता है। अगर वो चीज़ दिखने में भी खूबसूरत लगे तो और भी खुश लगता है। यहाँ पर मैं दो टीन का डिब्बा ली हूँ। इसको कबाड़ में देने के लिए रखा गया था, मगर मैं वहाँ से ले आई। घर पर कलर कर रहे थे तो वहाँ से कुछ कलर रह गया था, उस कलर को मैं यहाँ पर यूटिलाइज कर रही हूँ।
फ्री के टाइम पे जब हम खाली बैठते हैं तब उस टाइम को यूटिलाइज कर लेना चाहिए। अगर खाली में बैठेंगे तो दिमाग में इधर उधर की बातें आते रहेंगे। एक कहावत है ना, खाली दिमाग शैतान का घर। इसलिए फ्री टाइम पे कुछ ऐसा काम पे ध्यान देना चाहिए जिससे हमें खुशी मिल सके। कलर हो जाने के बाद डिब्बों को दो घंटे के लिए सूखने के लिए छोड़ दी थी। अब सूखने के बाद हम इसमें कोई भी डिज़ाइन अप्लाई कर सकते हैं। मैं व्हाट्सएप की एक इमोजी बना रही हूँ। आप कुछ भी डिज़ाइन कर सकते हैं।
इस डिब्बे में मैं एक और डिज़ाइन कर रही हूँ।
अब देखिए ये दोनों डिब्बे कितने खूबसूरत लग रहे हैं और जब इसमें प्लांट लगाया जाएगा तो ये और भी खूबसूरत लगेंगे। अब किसी को ये बात पता भी नहीं चलेगा कि ये डिब्बा कबाड़ में बेचने वाले थे। ठीक उसी तरह से ये छोटी वाली पेंटिंग भी की है मैंने।
देखिए, ये तीनों डिब्बे कितने खूबसूरत लग रहे हैं। पहले वाले डिब्बे में रसगुल्ले आए थे। मिडिल वाला डिब्बा एक पानी बोतल है, उसे मैंने काट ली है, काट कर कॉलर करके उसमें पेंट की है। थर्ड में जो है वो घी का डब्बा है। लग रहे हैं ना तीनों खूबसूरत? जो बोतल में काट ली थी उसका ऊपर का हिस्सा है, उसे भी एक पेंट दी है मैंने। प्लांट के साथ ये और भी खूबसूरत लग रहे हैं। अब ये वाला प्लांट पॉट देखिए, कैसा लगा? अच्छा लगा ना आपको? आई होप कि आज का वीडियो आप सबको अच्छा लगा होगा। कौन सा वाला प्लांट पॉट आपको ज़्यादा अच्छा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर आप इस चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और प्लीज़ लाइक और शेयर कीजिए।